अच्छा तो ये पिछले लेक्चर में आप लोगों ने जो कुछ ट्रेंड्स के हवाले से चीज़ें <clears throat> मैंने डिस्कस की थी, उम्मीद है आप लोगों को उसकी समझ आ गई होगी। अभी यहाँ पर हम नेक्स्ट चलते हैं। कुछ ट्रेंड्स के हवाले से मैं बात कर रहा था उसमें भी। लाइक मैंने कहा था कि मोबाइल शॉपिंग इज़ ग्रोइंग कह रहा तीसरी ट्रेंड जो है ना उसकी सेट कह रहा है मोबाइल शॉपिंग। ऑब्वियसली आप खुद देखें, अपनी बात भी करें। मैंने आपको जैसे लास्ट लेक्चर में बताया कि हर बंदा जो है वो <clears throat> अपने दिन का अगर हम पूरी परसेंटेज निकाल लें, और मैंने कहा था कि अगर किसी दिन आपने टेस्ट करना हो ना अपने आप को, तो आप अपने मोबाइल के अंदर एक ऑप्शन होता है स्क्रीन टाइमिंग का, कि आपने कितना टाइम अपना स्क्रीन के ऊपर गुजारा है और आपकी स्क्रीन कितनी देर मोबाइल की एक्टिव रही है। तो कभी अपना एनालिसिस कीजिएगा, आपको ऐसे स्ट्रेंज रिजल्ट्स मिलेंगे कि आप देख के ख़ुद भी हैरान हो जाएंगे कि हो सकता है कि आपके दिन का fifty percent, sixty percent, up to seventy percent तक का जो टाइम है वो आपका मोबाइल फ़ोन ले जाता है। तो ये एक अच्छी चीज़ तो नहीं है, बिल्कुल भी अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन अगर एज अ E Commerce के हवाले से हम बात करें और E Commerce के बिज़नेस के हवाले से बात करें तो दैट्स वेरी गुड जॉब कि अगर एक बंदा सत्तर परसेंट जो है, आप इस तरह कह लें कि अपने दिन में से वो सेवेंटी परसेंट टाइम अपना बाज़ारों में गुजारता है, शॉपिंग मॉल्स में गुजारता है, तो इट मीन्स है कि वो अगर डेली कोई एक चीज़ भी ख़रीदता है तो बाज़ार वालों की तो ईद हो जाएगी और बाज़ार में कितना रश लगा रहेगा कि अगर हर बंदा एवरेज बेसिस पे अपने दिन का आधा टाइम बाज़ार में गुजारे। तो बिल्कुल ये E Commerce के अंदर बिल्कुल ऐसे ही है कि अगर आप अपना टाइम सारा मोबाइल पर गुजार रहे हैं, मोबाइल पर स्पेंड कर रहे हैं, तो आप किसी ना किसी तरह हर एस्पेक्ट से, हर एंगल से जो है वो <clears throat> मार्केट के अंदर मूव कर रहे हैं। अच्छा, अब यहाँ पर मैंने जैसे आपको पिछली एग्जांपल दी थी young consumers to change the business landscape. अब यहाँ पर जो चीज़ मैं आपको बता रहा था लास्ट टाइम के जैसे हमारे पास वो है जेफ बेजोस का मैंने बताया, टॉप सिक्स सेवन मैंने आपको पर्सनैलिटीज़ का बताया जो नंबर वन आ रही हैं, नंबर टू, नंबर थ्री दुनिया के अंदर रिचेस्ट पीपल आ रहे हैं, उनकी लिस्ट मैंने आपके सामने शेयर की थी लास्ट लेक्चर में। अच्छा, यहाँ पर क्या होता है फिर ये कोलैब करते हैं आपस में अपना चीज़ों को। लाइक अब फेसबुक का ऑनर है तो वो भी अमेज़ॉन की सेल में अपना रोल प्ले कर रहा है, माइक्रोसॉफ्ट का ऑनर है तो वो भी अमेज़ॉन को सेल करने में अपना रोल प्ले कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, ये मिलकर कंपनीज एक दूसरे के साथ एक दूसरे के बिजनेस को पुश करती हैं, सपोर्ट करती हैं, जिससे क्या होता है कि एक कंपनी का बिजनेस वॉल्यूम जो है, बिजनेस कैप जो है वो इंक्रीज़ होता जाता है और <clears throat> दूसरी कंपनी भी उससे एडवांटेज लेकर अपना फ़ायदा जो है वो बढ़ाती चली जाती है। मैं जैसे मतलब यहाँ पे आपको बता रहा था कि ये एक दूसरे को कोऑपरेट करते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं उनके बिजनेस को एनहांस करने में। तो ट्रेंड्स में आती है कि यंग कंज्यूमर्स जो हैं, जैसे कि मतलब जो in between the ages of, अब मतलब आप अंदाज़ा करें कि मैं खुद चंद एक स्टोर्स को मैनेज कर रहा हूँ, E Commerce के रन कर रहा हूँ, तो छोटी से छोटी उम्र के कंज्यूमर्स भी, मतलब चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह साल के बच्चे भी खुद अपनी बाइंग करते हैं, सोलह सोलह पंद्रह पंद्रह साल के बच्चे जो छोटे मोटे मोबाइल यूज़र्स हैं वो खुद अपनी, मतलब बच्चे जो हैं वो बाइंग कर रहे हैं। तो जो सबसे ज़्यादा बाइंग रेशो है अगर आप चेक करें इस एज गैप में, तो ये देखें आपको सर्वे की रिपोर्ट वो बता रहा है, कहते हैं कि sixty seven percent young consumer है एज्ड एटीन टू थर्टी फोर, जो सबसे ज़्यादा अपना पैसा जो है वो ख़र्च कर रहे हैं ई कॉमर्स के अंदर। ठीक है शॉपिफाई की रिपोर्ट है ये कि वो चीज़ें बाय कर रहे हैं, आते हैं बाइंग करते हैं और जो है ना ई कॉमर्स के बिज़नेस को बूम कर रहे हैं। तो it means कि आपने अब ये ट्रेंड्स को पढ़ने का मकसद क्या हमारा, हम क्यों ट्रेंड्स को पढ़ रहे हैं? इसलिए पढ़ रहे हैं कि जब हम नेक्स्ट लेक्चर्स में बात करेंगे, अपने ई कॉमर्स स्टोर की डेवलपमेंट की तरफ जाएंगे, हम हम अपना ई कॉमर्स स्टोर डेवलप करेंगे, उसको बनाएंगे और उसको बनाने के बाद उसको लॉन्च करेंगे। तो ये वो चीज़ें हैं जिनको आपने अपने माइंड में रखना है। जैसे मैंने अभी पीछे बताया आपको, <clears throat> ऊपर से देखें दोबारा मैं थोड़ा सा बताता हूँ। लाइक आप अपना बिजनेस शुरू करेंगे तो आपने अपनी ऑनलाइन ग्रोथ को चेक करना है कि आपने किस चीज़ को हिट करना है। ठीक है, कोविड के बाद ऑब्वियसली आप लोग आ रहे हैं, आपने अपनी जगह किस प्रोडक्ट को लेके आके बनानी है मार्केट में। मोबाइल शॉपिंग इज़ ग्रोइंग आपको ये बता रही है कि आपने ऐसी वेबसाइट और ऐसे वेब स्टोर्स का इंतखाब करना है जो मोबाइल फ्रेंडली हो, मोबाइल के ऊपर उनकी <clears throat> रीच अच्छी होनी चाहिए और मोबाइल सपोर्टेड होनी चाहिए। ये ना हो कि वो डेस्कटॉप और कंप्यूटर पे बहुत अच्छा ऑपरेट कर रहे हो लेकिन आपके मोबाइल के ऊपर यूज़र को जो है वो यूज़र फ्रेंडली एक्सपीरियंस ना दे रहे हो। ठीक है, इसलिए हम इन ट्रेंड्स को पढ़ रहे हैं। यंग कंज्यूमर्स को आपने टारगेट करना है। जब भी आपने अपनी ई कॉमर्स के ट्रेंड्स के अंदर ट्रेंड्स को पढ़ रहे हैं, आपने जब ई कॉमर्स मार्केट के अंदर अपने स्टोर्स को लॉन्च करना है तो आपने उस 67 परसेंट मार्केट को टारगेट करना है जो बस ऐसे ही बिला वजह ही कोई ना कोई चीज़ बाय कर लेती है। उनके इंटरेस्ट जोन में अगर वो कोई चीज़ लाई कर रही है, भले वो उनके लिए इतनी यूज़फुल है या नहीं है, तो वो बस उसको बाय कर लेते हैं। ठीक है, तो आपने इस मार्केट को टारगेट करने के लिए किसी प्रोडक्ट को लॉन्च करना है। फिर आता है पाँचवें नंबर पे कि पांचवा ट्रेंड्स क्या कहता है, evolving role of social media e commerce. अच्छा, सबसे बड़ा जो रोल है एग्जैक्टली ये एक, एक जो है ना वो सच्चाई है कि अगर ई कॉमर्स को सबसे ज़्यादा बूम किसी चीज़ ने दिया है और ई कॉमर्स के ऊपर सेल्स को बेतहाशा इंक्रीमेंट अगर किसी चीज़ ने दिया है ना, तो वो क्या है जी, <clears throat> वो है उसका ये रोल ऑफ सोशल मीडिया उसके अंदर। ठीक है, लोग <coughs> इसकी सबसे बड़ी एग्जांपल ये है कि आप सबसे पहला काम क्या करते हैं, ई कॉमर्स का स्टोर बनाने के बाद आप जाते हैं इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर उसका पेज बनाते हैं। अब चूंकि फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों एक ही कंपनी के अंडर आ रहे हैं, एक ही उनका ऑनर है और एक ही जो है वो कंपनी ने उनको ऑन किया हुआ, तो ये बहुत सिंपल हो गया है। ठीक है, आप पहला काम क्या करते हैं, जाकर वेबसाइट बनाने से भी इवन पहले अब लोग क्या काम करते हैं, आप फेस फेसबुक पर और इंस्टाग्राम के ऊपर अपने पेजेस बनाते हैं। पेज बनाने के बाद दूसरा काम क्या करते हैं आप, अब देखें ना ये सोशल मीडिया वाली कंपनीज जो हैं, मैंने आपको जैसे ऊपर बताया कि ये ई कॉमर्स कंपनीज के साथ मिल के उनका बिजनेस भी बढ़ाती हैं, साथ अपनी अर्निंग भी करती हैं। कैसे करती हैं, इनके पास होता है करोड़ों और अरबों की तादाद में लोगों का डाटा, यूज़र्स, मैं आप जैसे पूरी दुनिया के लोग जो हैं वो <clears throat> इनकी एप्लीकेशंस को यूज़ कर रहे होते हैं। मतलब इनके पास बेतहाशा ट्रैफिक है जिसको इन्होंने वो चीज़ जाकर प्रोवाइड करनी है। ये लोग क्या करते हैं वहाँ पर, हम पहला काम क्या करते हैं, बनाने के बाद, पेज बनाने के बाद उसके ऊपर अपनी प्रोडक्ट का फ़ोटो शूट करते हैं, प्रोडक्ट उसके ऊपर अपलोड करते हैं। प्रोडक्ट अपलोड करने के बाद वेरी नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, हम लोग उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करते हैं प्रोडक्ट के ऊपर। और वो इन्वेस्टमेंट क्या होती है, जो हम एडवर्टाइजमेंट के ऊपर लगाते हैं। एडवर्टाइजमेंट के ऊपर लगाए जाने वाले सारे पैसे हम किसको दे रहे हैं, डायरेक्ट जा रहे हैं फेसबुक और इंस्टाग्राम के बैंक अकाउंट्स के अंदर, जो हम यहाँ से स्पेंड करते हैं। अब लोग यहाँ पर इतने इतने, मैं फिर वही दोबारा एग्जाम्पल अपनी कोट करूँगा, मैंने कुछ ऐसे स्टोर्स भी ऑपरेट करके दिए हैं लोगों को, क्योंकि मैं जब डिजिटल मार्केटिंग की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा था आ, कर रहा हूँ कंपनीज़ को तो जैसे निशात वाले हैं सफ़ायर वाले हैं इनके कुछ मिनी ब्रांड्स हैं जिनको मैं लुक आफ्टर करता रहा हूँ। <clears throat> तो आप अंदाज़ा लगाइए कि वो एक एक दिन के अंदर एक एक दिन के अंदर मिनिमम भी अगर वो अपनी स्पेंडिंग्स करते हैं ना तो वो fifty thousand fifty thousand sixty thousand seventy thousand per day के हिसाब से भी वो स्पेंडिंग कर रहे हैं। एक एक लाख रुपया पर डे के हिसाब से भी वो स्पेंडिंग कर रहे हैं। स्पेंडिंग्स का मतलब ये है कि वो फेसबुक और इंस्टाग्राम को फ़ीड इन कर रहे हैं पैसे। अब बदले में फेसबुक और इंस्टाग्राम क्या करता है? Evolving role of social media in e commerce ये क्या करता है? उनकी प्रोडक्ट को पकड़ता है। पकड़ने के बाद मेरे और आप जैसे वो लोग जिनके इंटरेस्ट जोन के अंदर वो प्रोडक्ट लाई करती है, वो प्रोडक्ट ले जाकर उनकी प्रोफ़ाइल के ऊपर, उनके डैशबोर्ड के ऊपर उनको व्यू करवा देता है। जिससे क्या होता है कि अगर वो पचास लोग उस ऐड को देखते हैं तो पचास में से चार पाँच लोग ऐसे होते हैं जिनको वो चीज़ या चाहिए होती है या उनके इंटरेस्ट जोन में वो लाई कर रही होती है और वो जो है वो <clears throat> जाकर उसको उठा लेते हैं। अच्छा यहाँ पर देखिए वो कहता है कि अगर आप समझते हैं कि टिकटॉक जो है वो आ, आ, मतलब एक यूज़लेस एक एप्लीकेशन है जिसको सिर्फ लोगों ने नाचने गाने के लिए बनाया हुआ है हालाँकि इसके अंदर कोई झूठ नहीं है। आ, ये भी सच है कि लोगों ने सिर्फ इसको इसी काम के लिए बिलखसूस हमारे इस जोन के अंदर तो इसी काम के लिए यूज़ करते हैं। रातों रात उल्टी सीधी हरकतें करें आप जो हैं वो इसके ऊपर मशहूर हो जाते हैं। तो खैर यहाँ पर क्या होता है टिकटॉक भी उसने कहा है कि इंस्टाग्राम फेसबुक के बाद तीसरा एक बड़ा प्लेटफॉर्म बन रहा है जहाँ पर लोग अपनी चीज़ों की प्रोडक्ट की मार्केटिंग कर रहे हैं और E Commerce को अपने बिजनेस को इन्हांस करने के लिए इसका सहारा ले रहे हैं। कैसे लेते हैं? आपको मल्टीपल एडवर्टाइजमेंट्स नज़र आएंगी, ठीक है, आपको सॉन्ग्स हिट होते हुए, गाने हिट होते हुए आपको टिकटॉक से नज़र आएंगे, आपको प्रोडक्ट्स बिकती हुई वहाँ से नज़र आएंगी, <clears throat> आपको वीडियोज़ के ट्रेंड्स वहाँ से सेट होते हुए नज़र आएंगे। तो ये क्या है जी, ये वो तमाम सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं, इन्फ्लुएंसिंग एप्लीकेशंस हैं जो E Commerce को सपोर्ट करती हैं और E Commerce के बिजनेस को इन्हांस करती हैं। खैर it's long debate, आप इसको थोड़ा सा और ख़ुद भी थॉरली लिख सकते हैं इसके हवाले से। छठी चीज़ है, अच्छा पांचवें प्रिंसिपल को अपने बिजनेस में कैसे अप्लाई करना है? अपने बिजनेस में अप्लाई करने का वही तरीका है, E Commerce का स्टोर बनाएं और स्टोर बनाते साथ ही पहला सबसे आपने क्या काम करना है, इन तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर अपनी एग्जिस्टेंस को इंक्रीज़ करें, ताकि जैसे ही आप अपना कोई कोई जो प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं यहाँ पर आपके हज़ारों लाखों फॉलोअर्स या जो हैं वो अवेलेबल हैं आपके यूज़र्स यूज़र्स यहाँ पर, तब तो ठीक है। अदरवाइज़ आप क्या करेंगे, पेड एडवर्टाइजमेंट चलाएंगे जिसके थ्रू आप विद इन नो टाइम लाखों हज़ारों लोगों तक अपनी प्रोडक्ट को पहुंचा देंगे और होपफुली आपको सेल करने में इसमें हेल्प आउट हो जाएगा। अच्छा, छठे नंबर पे क्या कहता है जी, इन्वायरमेंटल टॉपिक्स इन्फ्लुएंस बायर, ठीक है। अच्छा, अब ये इन्फ्लुएंस बायर्स वाली जो टेक्निक है ना, ये बहुत सारे लोग जो हैं वो यूज़ करते हैं और ये <clears throat> इसको आप एक तरह से कह लें कि मजबूरियों से फ़ायदा उठाना।
ठीक है। लाइक फॉर एग्जांपल जैसे अभी कोविड आया, ठीक है, तो हर बंदे ने क्या किया, उसको ज़रूरत महसूस हुई हर उस चीज़ की जो जर्म्स से उसको प्रोटेक्ट करे, जो बैक्टीरिया से उसको बचाए, ठीक है। <coughs> मैंने और आपने देखा कि हमारी ही इसी सोसाइटी के अंदर क्या हुआ है, लोगों ने जो है ना, किसी ने पोस्ट कर दी कि भाई ये मास्क मिल रहे हैं, मास्क सस्ते हैं, तो मास्क बनाने वाली मशीनों से लेकर मास्क सिलाई करने वाले धागे तक, उसके अंदर इस्तेमाल होने वाली गन तक, उसके अंदर इस्तेमाल होने वाली ग्लू तक, हर चीज़ जो है आपने उसका रेट महंगा होते देखा है। अच्छा, मैं just for the sake of fun, मतलब यहाँ तक कि लोगों ने प्याज, लीमू और पता नहीं क्या क्या घरों के टोटके तक जो है ना वो ऐसे मतलब इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर डाले हैं, मशहूर किए हैं, तो लोगों ने अंधाधुंध जो है ना वो इवन उनको भी बाय करना शुरू कर दिए, जिसका कोई ना सर है ना पैर है ना कोई इसका रिसर्च वर्क है, ठीक है जी। इसको कहते हैं इन्फ्लुएंस बाइंग कहते हैं इसको, कि आपने देखा देखी भेड़ चाल चली, लोगों को देखा लोग चीज़ें बाय कर रहे हैं, आपने कहा ले लो ले लो, इसका कोई फ़ायदा है। हमने अपने आंखों के सामने साबुन महंगे होते देखे हैं, हमने अपनी आंखों के सामने डिटोल महंगा होते देखा है, यहाँ तक कि हमने हर वो दवाई जिसका डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, पैनाडोल तक, डिस्प्रिन तक, जिसका कोई डायरेक्टली इनडायरेक्टली इस बैक्टीरियल इफ़ेक्ट के अंदर कोई पॉजिटिव रोल था या हो सकता था, हमने हर उस चीज़ को जो है वो महंगे होते देखा है और उसकी सप्लाई और डिमांड को बढ़ते देखा है हमने, ठीक है जी। किस वजह से? This is called influence buying. तो ये जो टॉपिक है हमारा, उसके अंदर इसको अब आप अपने बिजनेस में कैसे यूज़ कर सकते हैं, इसके अंदर आप क्या करते हैं जी कि आप जो है ट्रेंड्स, फिर भी दोबारा ट्रेंड्स के ऊपर आ गया हूँ, आप ट्रेंड्स के अंदर जाएंगे और ट्रेंड्स को चेक करने का सबसे बेहतरीन और आसान तरीका होता है कि आप गूगल ट्रेंड्स के ऊपर चले जाएं। गूगल ट्रेंड्स खुद आपको प्रोवाइड करता है कि इस टाइम मार्केट के अंदर क्या ट्रेंड्स चल रहे हैं और आपने किस चीज़ को फॉलो करना है, किसको नहीं फॉलो करना, ठीक है। आप वहाँ से जाके ट्रेंडिंग मार्केट के अंदर जाके देखें कि क्या चीज़ सबसे ज़्यादा इन है। मैं एक छोटी सी एग्जांपल देके आप लोगों को बात समझाता हूँ। यहाँ पर शायद आप लोगों को याद हो, एक <clears throat> एक टॉय आया था विजेट स्पिनर के नाम से। मैं यहाँ पर लिख के आपको दिखाता हूँ, आपको याद भी आ जाएगा देख के। विजेट स्पिनर के नाम से एक टॉय आया था मार्केट के अंदर, ये देखें इसकी कुछ वीडियोस हैं हमारे सामने, ये ऐसे का, ठीक है। इसमें क्या था कि एक ट्रेंड सेट हुआ था, पता नहीं दुनिया में किस जगह पर किसने एक जो है ना वो विजेट स्पिनर बनाया था इस तरह का। ये क्या था, जस्ट बॉल बैरिंग्स का एक, एक इस्तेमाल किया था, अच्छा यूज़ था, बॉल बैरिंग्स को यूज़ करके इसके ऊपर प्लास्टिक की केसिंग लगाई और इसको जो है वो घुमा के स्ट्रेस रिलीवर के नाम से उन्होंने जो है ना वो इसको बना दिया इस चीज़ को। अभी आप देख सकते हैं गूगल पे इसकी ही कितनी शक्लें बन चुकी हैं, ये सारे विजेट स्पिनर्स पड़े हुए हैं हमारे पास, ठीक है। तो ये क्या था, हर तीसरे बंदे ने, इवन मेरे छोटे भाई तक ने भी जो है ना वो ये एक लिया लेके आया घर में। मतलब कोई काम की चीज़ नहीं है, ज़रूरत की चीज़ नहीं है, लेकिन क्या होता है जी, this is called influence buying, ठीक है। हम क्या करते हैं, हम देखते हैं कि लोग क्या चीज़ बाय कर रहे हैं, हम उस चीज़ को जो है ना वो जाकर बाय करना शुरू कर देते हैं, भले वो हमारे काम की हो या ना हो, हमें वो पसंद भी इवन ना हो या ना हो, लेकिन इन्फ्लुएंस बाइंग जो है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट अपना क्रिएट करती है। ऐसे ही आ जाते हैं जी नंबर सेवन ट्रेंड के ऊपर आता है the desire to shop with independent business.
अच्छा, अब यहाँ पर क्या होता है जी, कहता है कि यहाँ पर इंडिपेंडेंट बिजनेस जो है ना वो भी इस मार्केट के अंदर जो है वो अपना एक बड़ा ना रोल प्ले करता है। 57% of consumers express a willingness to purchase from a new and independent business from the first time. ये जो ई कॉमर्स का ट्रेंड है ना, ये फिजिकल और प्रैक्टिकल बिजनेस से 180 डिग्री के एंगल पर इस पॉइंट पर आके ऑपोजिट हो जाता है। कैसे? हम फिजिकल मार्केट में जाते हैं, हम ब्रांड कॉन्शियस हो जाते हैं, नहीं नहीं हमने उसी शॉप पर जाना है, हमने उसी रेस्टोरेंट से खाना खाना है, हमने उसी जो है ना वो सलोन से जाकर तैयार होना है, हमने वही ब्रांड की चीज़ पहननी है जाके, हमने वहाँ से ही घड़ी खरीदनी है। ये फिजिकल बिजनेस के ट्रेंड है। लेकिन ई कॉमर्स का बिजनेस जो है वो इतना <clears throat> फेयर प्ले करवाता है आपके साथ कि अगर आप इंडिविजुअल इंडिपेंडेंट बिजनेस सप्लायर हैं, इंडिपेंडेंट बिजनेस प्रोवाइडर हैं, तो ये आपको पूरी हंड्रेड परसेंट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है कि आप अपनी क्वालिटी बेहतरीन इम्प्रूव करें, आप अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च करें। आपको ये बायर भी देता है और बायर आपको रिव्यू देता है। रिव्यूज़ के ऊपर जो है हम लोग जो है नेक्स्ट बायर को अपील करते हैं और हमारी जो है प्रोडक्ट जो है बढ़नी शुरू हो जाती है। इसकी एक बड़ी ख़ास एग्जांपल आप देखेंगे, फूड पांडा के ऊपर जितने ये ब्रांड के रेस्टोरेंट्स हैं इतने ही तकरीबन, या हो सकता है इससे भी ज़्यादा लोगों ने घरों से ऑपरेट करना शुरू कर दिया, उनको बिज़नेस प्रोवाइड किया है घरों से। घर की मुर्गी और ये वो फलां, पता नहीं घर का खाना और घर का चूल्हा, पता नहीं क्या क्या अजीब व गरीब से नाम रख के लोगों ने घरों से जो है वो अपनी सर्विसेज को प्रोवाइड करना शुरू कर दिया। और ये नहीं है कि उनको बिज़नेस नहीं मिल रहा, एग्जैक्टली उनको बिज़नेस मिल रहा है। मैं खुद इवन अगर अपनी बात करूँ पर्सनली तो मैं कई बार जो है वो ऐसे रेस्टोरेंट से ऑर्डर कर चुका हूँ खाना अपने ऑफिस में, अपने कलीग्स के साथ, अपने घर में इवन, जो इन ब्रांड से हट के घर में खाना बना कर दे रहे हैं, ठीक है। और नो डाउट उनकी सर्विस भी बड़ी अच्छी रहती है और और उनके उनकी प्राइस कॉस्टिंग भी जो है वो सो कॉल्ड ब्रांड से काफ़ी ज़्यादा अच्छी और फेवरेबल रहती है। तो इसलिए यहाँ पर क्या होता है जी कि more than half say that they are willing to shop with new brand for the first time. यहाँ पर क्या कहते हैं जी, fifty seven percent consumer market जो ई कॉमर्स के अंदर बैठी हुई है वो क्या करती है, वो welcome करती है नए आने वाले ब्रांड्स को, नई कंपनीज़ को कि वो हमारे साथ आके काम करें, ठीक है जी। और हम उनसे जो है वो बाय करना जो है एक्सेप्ट करते हैं इस चीज़ को। ये सारी जितनी भी हमारी ये लेफ्ट ओवर्स हो गया, ये ई एल ओ हो गया, ये ये बड़े बड़े जो नाम हैं ये सारे क्या हैं, ये सारे वो हैं जो न्यू मार्केट में फेसेस आए हैं आफ्टर कोविड या उसके आसपास, और इन्होंने अपनी जगह बना ली है, ठीक है। तो आपने इस पॉइंट को गौर ज़ेर गौर रखते हुए आपने इस चीज़ से परेशान नहीं होना कि हम नया अपना ई कॉमर्स का कोई ब्रांड लॉन्च करते हैं या किसी चीज़ को प्रोडक्ट को बेचना शुरू करते हैं, नहीं यार वो तो पहले ही मार्केट में बहुत ज़्यादा बिक रही है। तो इस चीज़ को आपने निगलेक्ट कर देना है, इसको छोड़ देना है, अपनी क्वालिटी मेंटेन करें और मार्केट टैक्टिक्स को टैक्टिक्स को अच्छा यूज़ करें, तो आप भी अपनी जगह जो है वो बना सकते हैं। इस पॉइंट का ये मकसद था इन शॉर्ट। अच्छा जी, ये बड़ा खूबसूरत पॉइंट है। इसमें कहता है जी augmented reality transform how we shop. Augmented reality क्या होती है, इसके लिए अगर आप थोड़ा सा जाकर गूगल कर लेना, माशाल्लाह छठे सेमेस्टर सातवें सेमेस्टर में आप लोग हैं तो ये आपको आसानी रहेगी। अगर आप इसको ऑगमेंटेड रियलिटी को देखें ना, तो ऑगमेंटेड रियलिटी में क्या होता है कि हम लोगों को कुछ ऐसी चीज़ें चाहिए होती हैं जिससे हमारा बाइंग का एक्सपीरियंस बढ़ जाए। मसला अगर E Commerce में आता है या ऑनलाइन बाइंग सेल परचेज में आता है ना सबसे बड़ा, तो वो ये आता है कि कस्टमर एक्सपीरियंस नहीं कर सकता उन चीज़ों को जो वो बाय करना चाह रहा है, जैसे फिजिकल में करता है। लाइक शूज़ ख़रीदने हैं आपने, आप जाते हैं मार्केट में, शूज़ पहन कर चेक कर लेते हैं, आपको आइडिया हो जाता है क्वालिटी कैसी है, स्टफ़ कैसा है। शर्ट ख़रीदनी है, आप उसको पकड़ के फील करके और इवन ट्राई रूम में जाके ट्राई करके भी उसको चेक कर सकते हैं। पैंट्स का भी यही है, आप उसको पहन कर चेक कर सकते हैं, पकड़ के फील करके चेक कर सकते हैं। लेकिन E Commerce के अंदर ये सारे काम जो हैं वो आप नहीं कर सकते। फिर क्या होता है, फिर वो कामयाब होता है उसमें जो बेहतरीन ऑगमेंटेड रियलिटी के <clears throat> फीचर्स को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली यूज़ करता है। ठीक है जी। <clears throat> अब यहाँ पर क्या होता है, आ, आ, हम लोग जो है वो यूज़र को एक्सपीरियंस कराने के लिए जो टिपिकली चल रहा है मार्केट में वो क्या होता है जी, हम क्या करते हैं, लाइव लोगों को पकड़ के हम लोगों के रिव्यूज़ लेते हैं जो लोग उस चीज़ को ख़रीदते हैं। पहला तो ये तरीका हो गया। दूसरा तरीका क्या हो गया, हम खुद पहन के, जो सर्विस प्रोवाइडर होता है वो खुद पहन के पकड़ के उसको घुमा फिरा के दबा के खींच के धो के सुखा के, मतलब किसी भी तरीके से अपनी प्रोडक्ट को कस्टमर को यकीन दिलाने के लिए कि इसकी क्वालिटी अच्छी है, वो हर टैक्टिक को यूज़ करता है। ठीक है, आप देखें जैसे ही किसी ऑनलाइन स्टोर पर जाएं तो साथ ही वो वीडियो अपनी दिखा रहे होते हैं कि ये देखें जी हमने पहना था, इसको हमने पानी में से गुजारा है, इसके ऊपर हमने पानी डाला है, ये ये टूटता नहीं है, ये फटता नहीं है, ये गर्मी में भी पहन सकते हैं, सर्दी में भी <clears throat> मतलब वो इस तरह की वीडियोस बनाते हैं जिससे वो एक लाइव यूज़र का एक्सपीरियंस दूसरे यूज़र्स के साथ शेयर करते हैं। लेकिन जो बहुत ज़्यादा अमीर और अच्छी कंपनीज़ हैं जिनका बिजनेस वॉल्यूम बहुत अच्छा है, वो कस्टमर एक्सपीरियंस को बिल्कुल लाइव जो है व्यू करवाने के लिए ऑगमेंटेड रियलिटी के बिहेवियर्स को शो करते हैं, लाइव वीडियो कॉल्स दे देते हैं। जैसे बल्कि मैं यहाँ पर अनडाउटेडली एक स्टोर का जिक्र करना मैं जो है ना यहाँ पर ज़रूरी समझता हूँ। ये स्टोर है जोमो के नाम से, अगर आप देखें ना, ये अभी अभी कुछ अर्सा पहले ही लॉन्च हुआ है ये, और ये पाकिस्तान का ब्रांड है एक, और पाकिस्तान में भी किसका ब्रांड है बेसिकली, मतलब मेरी रिसर्च के मुताबिक मुझे ये पता चला कि ये सर्विस शूज़ वाले हैं, उनकी कंपनी है, और ये उन्होंने ऑनलाइन बिजनेस को जो है ना अपना एक बहुत बड़े वॉल्यूम के ऊपर उन्होंने जो है ना कह लें कि अमेज़ोन जैसा लेवल अप उन्होंने इमेजिन किया कि हम इसको वहाँ तक लेके जाएंगे, तो उन्होंने इसको इसको इन्होंने स्टार्ट किया है। इसके अंदर भी उन्होंने मतलब अब आप देखें कि ऑगमेंटेड रियलिटी का जो फीचर है ना वो उन्होंने एनहांस करने के लिए एक एक यूनिक चीज़ उन्होंने इसमें ऐड की है, और वो क्या है भला, वो ये है कि ये आ, कहते हैं कि आप अपना भी कोई भी जूता पसंद करें, लाइक जाएं हमारी साइट पर और वहाँ से जाके आप कोई भी जूता पसंद करें। पसंद करने के बाद आप जो है हो सकता है कि वो जूता आपको जो है ना आ, हमारे पास साइज़ का डिफरेंस आ जाए। लोग डरते हुए इस चीज़ इस वजह से जूता नहीं खरीदते कि साइज़ का फ़र्क ना आ जाए। ये क्या कहते हैं जी, ये कहते हैं जी हम आपको साइज़ की श्योरिटी के लिए क्या करेंगे, आपको फॉर एग्जांपल लगता है कि आपका आठ नंबर है या नौ नंबर है पैर का साइज़, तो आप ऐसे करें, आप सात, आठ और नौ तीनों नंबर हम आपके पास भिजवाएंगे, हमारा राइडर ख़ुद आपके पास वो लेके आएगा, आप तीनों जूते पहन के देखें, जो आपके साइज़ का होगा आप रख लें, बाकी दो हमारा बंदा वापस ले आएगा। तो it means कि जो सीरियस बायर है उसको क्या हो गया, उसको इतनी श्योरिटी मिल गई कि यार मेरे पैसे ज़ाया नहीं होंगे अगर साइज़ बड़ा छोटा हुआ। क्यों? क्योंकि कंपनी मुझे ऑफ़र कर रही है कि वो मुझे रियल एक्सपीरियंस करवाएगी, बिहेवियर करवाएगी, जिसके बाद मैं अपनी डिमांड के मुताबिक अपनी सही चीज़ को ना एक्सेप्ट कर लूँगा या उसको मैं इस्तेमाल कर लूँगा, ठीक है। तो ये भी एक ट्रेंड है, अगर आप बिज़नेस के अंदर इन होते हैं तो आप इस तरह की चीज़ों को भी अपने साथ इन्वॉल्व कर सकते हैं, जिससे आपके बिज़नेस को पॉजिटिवली काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, ठीक है। अच्छा, इसको मज़ीद थोड़ा सा थॉरली आप लोग पढ़िएगा। इसके अंदर पर्सनलाइजिंग इज़ द फ्यूचर, आप क्या कर सकते हैं, पर्सनलाइजेशन का मतलब ये होता है कि <clears throat> थोड़ा सा आपको बता देता हूँ मैं, बल्कि पर्सनलाइज को अगर आप देखें ना, ऐसे देखें कि पर्सनलाइजिंग का मतलब है, ये मैं इसको ना ऐसे करता हूँ कि नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करता हूँ आपके साथ पर्सनलाइजेशन को और एक दो ट्रेंड्स को और सेट डिस्कस करके हम इंशाल्लाह आगे चले जाएंगे इसको लेके। <clears throat>